Cafe style crunchy mushroom duplex आज बनाएंगे घर पर ही। तो सबसे पहले पानी के अंदर नमक डाला है और 10 मिनट के लिए मशरूम को बॉईल कर लिया है। अब मशरूम के ऊपर से जो स्टॉक्स हैं इसको रिमूव करेंगे और इन स्टॉक्स को छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे क्योंकि स्टफिंग में हमें इसका यूज़ करना है। और स्टफिंग के लिए पैन में मैंने डाला है ऑयल, फिर डालेंगे इसमें अदरक, लहसुन, प्याज, मशरूम वाली स्टॉक्स और साथ में नमक, काली मिर्च और लास्ट में इसमें हरा धनिया डाल दिया है। और इसके बाद प्लेट में इसको ट्रांसफ़र करेंगे और इसमें बहुत सारी चीज़ डालनी है और इसको मिक्स कर लेंगे। Stuffing is ready. अब मशरूम के अंदर स्टफिंग को फिल करना है और दो मशरूम को इस तरह से जॉइन करेंगे toothpick की हेल्प से। दो टूथपिक्स मैंने लगाई हैं इसमें। इसके बाद मैंने कॉर्नफ्लावर की स्लरी बना रखी है, उसमें इसको डिप किया है और फिर breadcrumbs में इसको अच्छे से कोट कर देंगे और मीडियम टू हाई फ्लेम पे कर लेंगे इसको फ्राई। और बहुत ही क्रंची बने हैं, बहुत ही टेस्टी भी बने हैं, तो एक बार ज़रूर ट्राई करो एंड आगे भी इसको शेयर कर देना।